Hello everyone, a very warm welcome to all of you in this session. आप सभी का unacademy के प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। और आप सभी को पता है कि आपके साथ Current Affairs को बहुत ही लंबे समय से, पिछले कई दिनों से आपके साथ डिस्कस किया जा रहा है। और इसी श्रृंखला में आपको मैं बता दूं, मैंने आपके साथ पार्ट 12 यानी कि पार्ट 12 लगभग आपके साथ कवर कर चुका हूं। वो कवर कर रहे थे बेसिकली, याद रखेंगे ये आपकी सितंबर से लेके जनवरी 2020 तक की Current Affairs आपकी कंप्लीट हो चुकी है। यानी कि जो लास्ट सिक्स मंथ्स की जो इंपॉर्टेंट Current Affairs है उसको मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। तो आप unacademy का जो हमारा SSC exam का चैनल है इस पे आप जाइए, इसकी प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको वहां पे 12 की 12 वीडियोस आपको प्रॉपर इंक्रीज हो जाएंगी, ठीक है, वहां पे आपको दिख जाएंगे, इस बात को ध्यान रखें। इसके साथ साथ आपको एक बात ध्यान रखनी है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, अभी मैं आपके साथ जो डिस्कस करने जा रहा हूं ये आपके साथ याद रखेंगे जनवरी 2019 से लेके और आपकी अगस्त 19 तक के यहाँ पे वीडियोस होंगी, अगस्त 19 तक की आपकी Current Affairs होंगी, इसके मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस। क्योंकि मैं आपको बता दूं यहाँ पे अप्रैल के भी क्वेश्चन आपके भी शिफ्ट शिफ्ट में देखे गए थे cgl में, अप्रैल के साथ साथ आपके मई के भी देखे गए, जून के भी देखे गए, तो कई सारे क्वेश्चंस आपके सितंबर से पहले के भी थे, मतलब लास्ट सिक्स मंथ से पहले के भी थे, लेकिन वही क्वेश्चन थे जो बहुत ही छठे हुए क्वेश्चन थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। बात समझ में आई? तो उनको मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, याद रखेंगे काफी इंपॉर्टेंट है। इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, पर्टिकुलर वीडियो को लाइक करें और वीडियो को मैक्सिमम शेयर करने की कोशिश करेंगे, याद रखें, सो that आपको क्लासेस के नोटिफिकेशंस यहां पे मिलते रहें। बात करेंगे सबसे पहले अपने मैं प्लस कोर्स की बात करता हूं। कल से मेरा प्लस कोर्स स्टार्ट है। ये कोर्स आपको कल से देखने को मिलेगा 16 मार्च से 4 टू 6 पीएम आपकी क्लास होगी। सबसे पहले स्टार्ट करूंगा मैं इंडियन पॉलिटी से, जहां पे आपके साथ कंप्लीट कोर्स डिस्कस होगा इंडियन पॉलिटी का, ठीक है। लगभग 30 घंटे की क्लास है, आप किसी भी वनडे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो, सबके लिए आपके लिए फायदेमंद रहेगा, याद रखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। इससे पहले मैं आपको एक और बात बता दूं बच्चों, यहां पे आपके लिए पर्टिकुलर जो बच्चे नए हैं और जो तैयारी बहुत अच्छे तरीके से करना चाहते हैं, unacademy के प्लेटफॉर्म पे डेली टू आवर्स की आपकी यहां पे क्लास देखने को मिलती है, एक सुबह 8 से 9 बजे और दूसरी क्लास आपकी साढ़े नौ से साढ़े दस बजे। तो आप इन क्लासेस को भी एक्सेस कर सकते हैं और बिना देरी करे मूव करते हैं पहले क्वेश्चन पे। सबसे पहला question, Where will the National Thermal Power Corporation Limited set up a 25 megawatt floating solar power plant? यानी कि National Thermal Power Corporation Limited ने, एनटीपीसी ने 25 मेगावाट का जो फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट बनाया है, ये कहां पे सेटअप किया गया?
आंसर करें। और देखिए थोड़ा सा यहाँ पे मैं स्पीड को इंक्रीज करूंगा अपनी, याद रखेंगे आप लोग बस पार्टिसिपेट करें और क्वेश्चन को दिमाग में बैठा लें। पीडीएफ आपको चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी क्लास के बाद, ठीक है। हाँ जी, तो याद रखिए ये आपको देखने को मिला कहां पे, विशाखापट्टनम में। विशाखापट्टनम में आपको देखने को मिला आपका नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन का फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट। अच्छा क्वेश्चन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, who took charge as chief executive of the International Cricket Council. आपकी अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट जो परिषद है, समिति है, उसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में यहां पे किसने चार्ज लिया, कौन है, किसके द्वारा चार्ज लिया गया? तो याद रखेंगे ये आपका क्या आंसर हो जाएगा इसका, मनु साहनी के द्वारा लिया गया चार्ज। किसके द्वारा? मनु साहनी के। याद रखिए मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे दूं पेपर के लिहाज से। आईसीसी के सीईओ की बात की जाएगी तो आपके कौन है, मनु साहनी है। अगर आईसीसी के चेयरपर्सन की बात की जाएगी, आईसीसी के चेयरपर्सन, तो याद रखेंगे आईसीसी के चेयरपर्सन कौन है आपके, शशांक मनोहर साहब। कौन है? शशांक मनोहर साहब। और अगर मैं आपसे आईसीसी क्रिकेट कमेटी के चेयरमैन की बात करूं कि आईसीसी क्रिकेट कमेटी के चेयरमैन कौन है, तो इनका नाम याद रखेंगे अनिल कुंबले। क्या नाम है इनका? अनिल कुंबले। तो ये तीन नाम आप याद रखें, कंफ्यूज नहीं होना किसी बच्चे को भी, ठीक है, बात समझ में आ रही है, किसी को भी कंफ्यूज नहीं होना। ये तीन नाम है, आईसीसी के सीईओ अलग हैं, आईसीसी के चेयरपर्सन अलग हैं और आईसीसी क्रिकेट कमेटी के चेयरपर्सन अलग हैं। इन तीनों को आप याद रखेंगे, समझे मेरी बात। और सब लोग बहुत ही अच्छे तरीके से यहां पे क्वेश्चंस को एसेस करें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, यहां पे बात की गई ओसिन इंडेक्स, ठीक है। ओसिन इंडेक्स ये आपकी बाइलेटरल एक्सरसाइज है, मैरीटाइम एक्सरसाइज है। मैरीटाइम मतलब इंडियन नेवी की और ऑस्ट्रेलिया की जो रेस्पेक्टेड नेवी है उसके साथ एक्सरसाइज है। ये आपको कहां पे देखने को मिली थी, कहां पे स्टार्ट की गई थी आपकी ओसिन इंडेक्स? ओसिन इंडेक्स कहां पे देखने को मिली, याद रखें ये आपको देखने को मिली भारत में ही। कहां पे, किस जगह पे? विशाखापट्टनम में। कौन सी? विशाखापट्टनम में। पेपर में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो ओसिन इंडेक्स है किस किस के बीच में एक्सरसाइज है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन किसकी है, तो याद रखेंगे नेवी की है। पेपर में इस तरह के क्वेश्चन आपसे कभी-कभी पूछ ले जाते हैं कि किस पर्टिकुलर ओसिन इंडेक्स किस पर्टिकुलर फॉर्मेट में आपकी एक्सरसाइज है, तो नेवी में। जो आर्मी की है तो आर्मी की, एयरफोर्स की है तो एयरफोर्स की, इस बात को याद रखें। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें से फॉर्मर बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं ये, जिनको अपॉइंट किया गया था industry head of Google India. Industry head of Google India, यहां पे कौन फॉर्मर बॉलीवुड एक्ट्रेस को अपॉइंट किया गया था, आंसर करें, क्या नाम है इनका? तो याद रखेंगे इनका नाम है मयूरी कांगो। मयूरी कांगो को यहां पे अपॉइंट किया गया। काफी बच्चों के आंसर सही है, अंकित गोयल, शुभ्रजीत, काफी बच्चों ने आंसर सही दिए हैं। तो मयूरी कांगो यहां पे राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करूंगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट Current Affairs के regarding, who was also known as the father of entrepreneurship movement. Entrepreneurship movement के फादर किसको बोला गया, जनक किसको बोला गया, कौन है एंटरप्रेन्योरशिप के यहाँ पे फादर आपके? आंसर करें तो याद रखें इनका नाम है आपका डॉक्टर विहारी दास गोपाल दास पटेल। नाम याद रखेंगे, डॉक्टर विहारी दास गोपाल दास पटेल को फादर ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप मूवमेंट के रूप से जाना गया और आपकी स्पेशली 2019 की इंपॉर्टेंट Current Affairs का पार्ट है। इस तरीके के क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली आपके पेपर में कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं, तो हर एक क्वेश्चन से आपको गुजरना है, उससे वाकिफ होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करूंगा यहाँ पे, very important question, chief coach Indian men's hockey team के किसको अपॉइंट किया गया? इंडियन मैन हॉकी टीम के चीफ कोच के रूप में, मुख्य कोच के रूप में किसको अपॉइंट किया गया? तो इनका नाम याद रखें, क्या नाम है इनका? ग्राहम रेड। ग्राहम रेड को चीफ कोच अपॉइंट किया गया है इंडियन मेंस हॉकी टीम का। बात समझ में आई? एक और क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि इंडियन मैन हॉकी टीम के पर्टिकुलर कैप्टन का नाम क्या है? हमारे कैप्टन कौन है? तो इनका नाम याद रखें आप, मनप्रीत सिंह। ठीक है, मनप्रीत सिंह हमारे पर्टिकुलर कौन है? इंडियन हॉकी टीम के कैप्टन है, याद रखें। कोच की बात की जाएगी तो ग्राहम रेड है। इसी के साथ साथ इंडिया वुमेन्स हॉकी टीम की कैप्टन की बात की जाए कि इंडिया महिला जो हॉकी टीम है उसकी कैप्टन कौन है, तो रानी रामपाल का नाम याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। बात समझ में आई? और इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर करने की कोशिश करें जो हर बच्चा इसको फायदा उठा सके। नेक्स्ट मूव करूंगा यहां पे, अगेन हम बात करेंगे यहां पे बाइलेटरल एक्सरसाइज की, और ये इसका नाम है बोल्ड कुरुक्षेत्र। बोल्ड कुरुक्षेत्र 2019 इंपॉर्टेंट हो गया, जिस तरीके से ऑस्टिन इंडेक्स था इसी तरीके से बोल्ड कुरुक्षेत्र एक एक्सरसाइज है। किस किस कंट्री के बीच में आपको देखने को मिलेगी, जरा आंसर करें। बोल्ड कुरुक्षेत्र की बात करूंगा तो कौन से दो पर्टिकुलर देश के बीच में देखने को मिलेगी? याद रखें एक्सरसाइज आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है। पेपर में जो भी करंट में एक्सरसाइज रही है ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। इसके साथ साथ जितने भी आपके अपॉइंटमेंट्स हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, प्रेसिडेंट्स हैं, रैंकिंग्स हैं, ये सब अपने आप में इंपॉर्टेंट है। सारे क्वेश्चंस मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा इसी क्लास में, तो यहां पे बने रहें, चीजों को समझने की कोशिश करें। याद रखें बोल्ड कुरुक्षेत्र आपको देखने को मिलेगी इंडिया और सिंगापुर के बीच में। किसके बीच में? इंडिया और सिंगापुर के बीच में देखने को मिलेगी, याद रखें इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अभी मैंने आपसे जिक्र किया था ऑसिन इंडेक्स का, तो ऑसिन इंडेक्स किसके बीच में थी? ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने यहां पे रहा था कि एडीआईबीएफ मतलब अबू धाबी का जो इंटरनेशनल बुक फेयर था, इसमें गेस्ट ऑफ ऑनर कंट्री किसको बनाया गया था? गेस्ट ऑफ ऑनर कंट्री आपकी Abu Dhabi international book fair में कौन सी थी? आंसर करें, guest of honour country in the particular Abu Dhabi कौन सी देखी गई आपकी? इंडिया, भारत को देखा गया। बात समझ में आई? अगर मैं आपसे सबकी कैपिटल की बात करूं तो सबकी कैपिटल आपको पता होंगी सब बच्चों को। इजराइल की पता ही होगी जेरूसलेम, ओमान, ओमान की बात करूंगा तो यहां पे मस्कट आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, बाकी आपको पता ही होंगे कैपिटल्स।
नेक्स्ट यहां पे बात करूंगा, यहां पे एक पर्टिकुलर बुकलेट को रिलीज किया गया जिसमें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब की कुछ सिलेक्टेड स्पीच थी जो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, संविधान सभा में कही थी। तो उन संविधान सभा में जो उन्होंने स्पीच दी उसको, उस बुकलेट को किसने रिलीज किया, यह अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। आंसर करें किसने रिलीज किया, याद रखें इनका नाम है मिस्टर ए सूर्य प्रकाश। ए सूर्य प्रकाश के द्वारा यहां पे बुकलेट को रिलीज किया गया जिसमें सिलेक्टेड स्पीचेस की बात की गई डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की, जो उन्होंने संविधान सभा में दी थी। इस बात को ध्यान से समझेंगे। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे ये काफी अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे national mission for clean Ganga को अवार्ड मिला था public water agency of the year का। पेपर में क्वेश्चन ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि public water agency of the year का अवार्ड किसको मिला, तो याद रखेंगे national mission for clean Ganga को मिला, एनएमसीजी सीजी को मिला। याद रखिए इंपॉर्टेंट हो जाता है अपने आप में। लेकिन यहां पे एक बात जो आपको याद रखनी है जो बहुत इंपॉर्टेंट है उसको भी समझने की कोशिश करेंगे, क्या कि ये जो ग्लोबल वाटर एजेंसी इंटेलिजेंस का जो अवार्ड मिला था, ये समिट जो हुई थी आपकी बेसिकली ग्लोबल वाटर समिट, ये कहां पे देखने को मिली? ग्लोबल वाटर समिट आपको कहां देखने को मिली और ये किस जगह पे हेल्ड हुई थी ग्लोबल वाटर समिट, इसका आंसर करें तो याद रखें ग्लोबल वाटर समिट आपकी देखने को मिली थी लंदन में। कहां पे? लंदन में। और याद रखें public water agency of the year का अवार्ड जाता था किसके पास? एनएमसीजी के पास गया, याद रखें इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, यहां पे बात करेंगे जलियांवाला बाग की जो बुक है उसमें लिटरेसी रेस्पॉन्स प्रोज और पोएट्री को एडिट करने का काम किसके द्वारा किया गया? जलियांवाला बाग 13 अप्रैल 1919 को हुई हुई घटना। लिटरेसी रेस्पॉन्स की बात की गई है, साहित्यिक जो यहां पे रेस्पॉन्स है प्रोज और पोएट्री में किसके द्वारा एडिट किया गया, कौन है ये, इनका आंसर बताइए। हाँ जी, आंसर याद रखें सारे बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट है और अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। याद रखेंगे रक्षनंदन जलील साहब, ठीक है, जलील साहब का नाम याद रखें, जलील साहब के द्वारा इसको एडिट किया गया, Jallianwala Bagh literacy responses in prose and poetry. और इससे पहले मैंने अभी आपको डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सिलेक्टिव स्पीच के बारे में बताया, तो उनका नाम याद रखें ए सूर्य प्रकाश। दोनों क्वेश्चन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखें। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम नॉक्टर्नल यानी कि निशाचर जू आपको कहां पे देखने को मिलेगा? भारत का प्रथम निशाचर जू आपको कहां पे देखने को मिलेगा? अभी ये क्वेश्चन आपके पेपर में नहीं आए हैं, काफी क्वेश्चन अभी आपके पेपर में नहीं आए हैं। उम्मीद की जा रही है CHSL में पूछे जाने के 100% चांसेस हैं। बात समझ में आ रही है? तो जितनी भी मेरी सीरीज है, जो भी मैं आपके साथ Current Affairs ले रहा हूं, उसको आप पढ़ते चलो। टॉप 100, टॉप 200 के चक्कर में ना पड़ते हुए हर महीने की जो इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं उसको मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं, ठीक है। तो पार्ट्स को एसेस कर लें और डेली क्लासेस में आने की कोशिश करें। और कोशिश करूंगा कल मैं आपके साथ 2 या 3 पार्ट लेके आ जाऊं, उसके कंप्लीट कर दूं उसको मैं एज सुन एज पॉसिबल। याद रखिए इंडिया के पहले निशाचर जू की बात की जाएगी तो देखने को मिलेगा आपको कनकारिया अहमदाबाद में। कहां पे? कनकारिया अहमदाबाद में देखने को मिलेगा, याद रखें।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, which two new agencies have been awarded? यहां पे पुलित्जर अवार्ड प्राइज मिलता है। इन्होंने इन्वेस्टिगेशन की थी अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप और उनकी फैमिली के ऊपर। तो यहां पे पुलित्जर प्राइज किसको मिला, कौन सी जो न्यू एजेंसीज हैं जिनको पुलति-, आपका पुलित्जर प्राइज मिला? तो आंसर याद रखें इसका, ये थी आपकी New York Times and Wall Street Journal, ठीक है। New York Times and Wall Street Journal को यहाँ पे पुलित्जर प्राइज मिला, इस बात को याद रखें। और आपसे उम्मीद करूंगा कि इस वीडियो को लाइक कर दें और मैक्सिमम शेयर करने की कोशिश करें। आप सब लोगों से कहना चाहूंगा इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर करें, बहुत कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, थोड़ा हमें भी मोटिवेशन मिलता है, बच्चे ज्यादा होते हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन की मूव करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, किस कंट्री के द्वारा वर्ल्ड का foremost artificial intelligence AI summit देखने को मिली? वर्ल्ड की फॉरमोस्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस समिट किस कंट्री ने होस्ट करी थी? आंसर करें। और इस कंट्री का नाम आप लोग याद रखें, क्या नाम है? यूएई। याद रखेंगे यूएई के द्वारा वर्ल्ड की फॉरमोस्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस समिट को देखा गया, इसने इसको होस्ट किया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। यहां पे जो street child cricket world cup आपको देखने को मिला था, इसके पर्टिकुलर गुडविल एम्बेसडर के रूप में टीम इंडिया की किसको देखा गया? Street child cricket world cup की मैं बात कर रहा हूं यहां पे, और गुडविल एम्बेसडर के रूप में किसको देखा गया? जरा आंसर करें सारे बच्चे, किसको देखा गया? बहुत जल्दी से आंसर करें। याद रखेंगे ये देखा गया था किसको? यहां पे मिताली राज को, ठीक है। मिताली राज को यहां पे गुडविल एम्बेसडर देखा गया street child cricket world cup का। अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, याद रखेंगे। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये क्वेश्चन भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। सुनील कुमार गौतम को यहां पे पंडित गोविंद बल्लभ पंत अवार्ड मिला था, ठीक है। कौन सी किताब के लिए इनको गोविंद वल्लभ पंत अवार्ड मिला? तो याद रखेंगे इनको मिला था संविधान काव्य के लिए। संविधान काव्य के लिए माननीय सुनील कुमार गौतम जी को पंडित गोविंद वल्लभ पंत अवार्ड मिला। बात समझ में आई? तो दोबारा से समझ लो एक बार, पंडित गोविंद वल्लभ पंत अवार्ड किसको मिला? सुनील कुमार गौतम को मिला। कौन सी बुक के लिए मिला? संविधान काव्य के लिए। तो ये तीन डेटा आपके पेपर में किसी भी तरीके से रिलेट करके आपसे पूछे जा सकते हैं, याद रखें, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूंगा, कौन सी कंट्री जी ट्वेंटी समिट को यहां पे होस्ट करेगी? रियाद में जो होगी आपकी जी ट्वेंटी समिट को कौन सी कंट्री होस्ट करने जा रही है? आंसर बताइए। जी ट्वेंटी समिट नवंबर 2020 में जो होने जा रही है, इसको कौन सी कंट्री होस्ट करेगी? तो याद रखें ये कंट्री आपकी कौन सी? सऊदी अरेबिया, ठीक है। सऊदी अरब के द्वारा यहां पे जी ट्वेंटी समिट को यहां पे किया जाएगा, होस्ट किया जाएगा। याद रखें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने आप में, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मूव करेंगे नेक्स्ट नेवल एक्सरसाइज पे। अभी दो आपको बता चुका हूं, ऑस्टिन इंडेक्स और बोल्ड कुरुक्षेत्र, दो मैं आपको बता चुका हूं, तीसरी आपके सामने आई वरुण। वरुणा जो एक्सरसाइज है, वरुण के नाम से जो एक्सरसाइज है, कि किन दो देशों के बीच की नेवल एक्सरसाइज है, नेवी की एक्सरसाइज है, तो आंसर करें, याद रखेंगे किसके बीच की है।
किसके बीच की है? याद रखें इंडिया और किसके बीच की? फ्रांस के बीच की। इंडिया और फ्रांस के बीच में आपको देखने को मिलेगी वरुण नेवल एक्सरसाइज। तीन आपको अभी अब तक बता चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान ने कौन सी प्राचीनतम हिंदू रिलीजियस साइट को पेशावर में राष्ट्रीय विरासत के रूप में दर्जा दिया? पाकिस्तान के द्वारा कौन सी वो प्राचीनतम साइट थी जिसको पेशावर में राष्ट्रीय विरासत का दर्जा दिया गया? क्या आंसर है इसका? याद रखेंगे पंच तीर्थ को दिया गया। किसको दिया गया? पंच तीर्थ को यहां पे पाकिस्तान के द्वारा राष्ट्रीय विरासत का दर्जा दिया गया। इसके बाद रेलवे बोर्ड के चेयरमैन किसको बनाया गया था? किसको अपॉइंट किया गया था रेलवे बोर्ड का चेयरमैन? इनका नाम क्या है? तो याद रखेंगे रेलवे बोर्ड के चेयरमैन का नाम मिस्टर वी के यादव साहब। वी के यादव साहब को रेलवे बोर्ड का चेयरमैन बनाया गया। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये प्रेसिडेंट कौन सी कंट्री के हैं? जायर बोल्सोनारो। जायर बोल्सोनारो कौन से देश के आपके राष्ट्रपति देखने को मिलेंगे? याद रखें जायर बोल्सोनारो आपके राष्ट्रपति हैं किसके? साउथ अफ्रीका के हैं, मैक्सिको के हैं, ब्राजील के हैं, ऑस्ट्रेलिया के, अर्जेंटीना के। आंसर करें जल्दी से। हाँ जी, ब्राजील देखने को मिलेगा। याद रखें ब्राजील। साउथ अफ्रीका की बात करूंगा तो सिरिल रामफोसा, ठीक है, आपके साउथ अफ्रीका के कौन है? सिरिल रामफोसा को यहां पे बनाया गया, याद रखेंगे। नेक्स्ट मूव करूंगा आपके सामने, वो कौन सी दो देश हैं, कौन सी दो कंट्री हैं जिन्होंने यूनेस्को को ऑफिशियली क्विट किया था? ऑफिशियली क्विट किया था 2019 की इंपॉर्टेंट Current Affairs का पोर्शन रहा। किस पर्टिकुलर ऑफिशियली क्विट किया गया, कौन सी दो कंट्री ने यूनेस्को को? तो याद रखेंगे ये है आपकी यूनाइटेड स्टेट और इजराइल। यूनाइटेड स्टेट और इजराइल के द्वारा यहां पे यूनेस्को को क्विट किया गया, अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये भी Current Affairs पे बेस्ड स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है। वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहां पे है? Where is Veer Savarkar international airport? तो याद रखेंगे वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपको देखने को मिलेगा कहां पे? पोर्ट ब्लेयर में। कहां पे? पोर्ट ब्लेयर में देखने को मिलेगा। याद रखिए बहुत आसान क्वेश्चन है और क्योंकि 2019 के लिए इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं आपको करवा रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के यहां पे चीफ इकोनॉमिस्ट के रूप में पहली महिला यहां पे देखने को मिली जिन्होंने इस पोस्ट को ग्रहण किया है। कौन है वो महिला? इंडिया बॉर्न इकोनॉमिस्ट हैं, इंडियन बॉर्न। आंसर करें, इनका नाम सब लोगों को पता होना चाहिए, गीता गोपीनाथ। अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गीता गोपीनाथ को यहाँ पे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का चीफ इकोनॉमिस्ट बनाया गया। आईएमएफ की बात करूंगा तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का जो हेडक्वार्टर है यह आपको कहां पे देखने को मिलेगा? वॉशिंगटन डीसी में देखने को मिलेगा। आईएमएफ का टोटल मेंबर 189, लास्ट मेंबर आपके सामने देखने को मिला नौरू, और 188 मेंबर आपको देखने को मिलेगा साउथ सुडान। ठीक है, याद रखेंगे आईएमएफ की जो करेंसी है उसे क्या बोलते हैं? एसडीआर के नाम से बोला जाता है, स्पेशल ड्राइंग राइट्स के नाम से। ठीक है, ये कुछ इंफॉर्मेशन है जो आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईसीसी का इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का 105वां मेंबर किसको बनाया गया था? 2019 का फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 105वां सदस्य इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का किसे बनाया गया? तो याद रखिए ये बनाया गया था यूएसए को, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को बनाया गया। इसी के साथ साथ याद रखिए आईसीसी के हेडक्वार्टर की बात करूंगा तो कहां देखने को मिलेगा? दुबई में देखने को मिलेगा। और इसके रिगार्डिंग तीन इंफॉर्मेशन मैं आपको दे चुका हूं। आईसीसी के सीईओ का नाम दोबारा से सुन लो, मनु साहनी। आईसीसी के आपके चेयरपर्सन का नाम याद रखिए शशांक मनोहर, और आईसीसी की क्रिकेट कमेटी के चेयरमैन का नाम अनिल कुंबले। तो ये पांच इंफॉर्मेशन आपको याद रखनी है, very important information regarding ICC. Next question आपके सामने, second edition of Khelo India youth games कहां पे स्टार्ट हुआ था? Second, first, second, third, answer करो जल्दी से। पहले फर्स्ट का आंसर करो, फिर सेकंड का करो, फिर थर्ड का करो। सब बच्चे आंसर करो फर्स्ट सेकंड थर्ड का। काफी अच्छा क्वेश्चन है, आंसर करें सब लोग। याद रखें सेकंड आपको कहां पे देखने को मिले? पुणे में देखने को मिले। कहां पे देखने को मिले? पुणे में देखने को मिले। फर्स्ट कहां पे देखने को मिले? फर्स्ट की बात करूंगा तो जल्दी से बता दो, फर्स्ट कहां पे देखने को मिले? न्यू दिल्ली में देखने को मिले, गुवाहाटी में देखने को मिले? दिल्ली में देखने को मिले। और थर्ड की बात करूंगा तो कहां देखने को मिला आपको? गुवाहाटी में देखने को मिला। कहां पे? गुवाहाटी में। ईयर याद रखें ये 2019 के लिए, ये 2020 के लिए और ये 2018 के लिए। इसके साथ साथ खेलो इंडिया से एक, एक और न्यूज इंपॉर्टेंट आती है इस बार के लिए, Khelo India university game, Khelo India university game पहली बार कहां पे हुए? ये भी क्वेश्चन का आंसर बता दो जल्दी से कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम पहली बार कहां पे देखने को मिले। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये चार क्वेश्चन खेलो इंडिया से पेपर में आ सकते हैं। ये यूथ गेम है बच्चों, और यूनिवर्सिटी गेम की बात करूंगा तो आप क्या आंसर करेंगे? भुवनेश्वर में देखने को मिले। वेरी गुड, भुवनेश्वर में आपको खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम देखने को मिले। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Very important question, table tennis के बहुत बड़े एक शानदार खिलाड़ी, इनके नाम रिकॉर्ड है सबसे ज्यादा बार नेशनल टेबल टेनिस टाइटल को जीतने का। इनका नाम बताइए जल्दी से, और ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा पेपर में किस तरीके से, मैं आपको बता देता हूं। यहां पे शरद कमल आपके नेशनल टेबल टेनिस टाइटल के चैंपियन हैं। क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे पेपर में कि शरद कमल का संबंध किस खेल से है, शरद कमल का संबंध किस खेल से है, तो याद रखेंगे आंसर क्या हो जाएगा आपका, टेबल टेनिस से इनका संबंध है। अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ईसवातनी किस पर्टिकुलर कंट्री का न्यू नेम है? Eswatini is the new name of which country? Important question आपके पेपर के लिए 2019 का बनता है। ईसवातनी कौन सी देश का यहां पे न्यू नेम है? आंसर करें। Eswatini is the new name of particular Swaziland. किसका है? स्वाजीलैंड का न्यू नेम है, याद रखेंगे। अपने आप में अच्छा क्वेश्चन जाता हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पे, पहला स्टेट, प्रथम राज्य जिसने 10% कोटा गवर्नमेंट जॉब्स में और हायर एजुकेशन में, जो कि हमारे economically backward sections general category के हैं, उनके लिए इंप्लीमेंट किया। किसने दिया? ये अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। आंसर करें, ये कोटा दिया आपका किसने सबसे पहले?
आपका याद रखें गुजरात ने। ये क्वेश्चन कभी भी डायरेक्टली आपसे पूछे जाने के 100% चांसेस हैं। 2019 के बेस्ट क्वेश्चंस मैं आपसे पूछ रहा हूं, सारे क्वेश्चन 2019 के बेस्ट क्वेश्चंस हैं, एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं जाना, एटलीस्ट इन क्वेश्चन को आपको करना है। बात करूंगा नेक्स्ट क्वेश्चन की, शावकत मिर्जियोयेव ये आपके मुख्य अतिथि थे वाइब्रेंट गुजरात समिट में, ये कौन से देश के राष्ट्रपति हैं? शावकत मिर्जियोयेव कौन से देश के राष्ट्रपति देखने को मिले, जरा आंसर करें। शावकत मिर्जियोयेव की मैं आपसे बात करूंगा तो याद रखेंगे शावकत मिर्जियोयेव ये आपको देखने को मिलेंगे उज्बेकिस्तान के। उज्बेकिस्तान के क्या हैं ये राष्ट्रपति हैं, याद रखें। उज्बेकिस्तान की कैपिटल की बात करूंगा तो उज्बेकिस्तान की कैपिटल है आपकी ताशकंद, ठीक है, Tashkent is the capital of Uzbekistan. Move करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, स्टीफन लोफेन को यहां पे कौन से देश का प्रधानमंत्री बनाया गया? Stefan Lofven has been elected as the prime minister of which country? Stefan Lofven की बात की जा रही है तो याद रखिए स्टीफन लोफेन की बात करूंगा तो Sweden is the right answer. Sweden के एस से स्वीडन और एस से स्टीफन लोफेन ये बनाए गए। स्वीडन की कैपिटल की बात करूंगा तो स्टॉकहोम आप is the capital of Sweden. Taiwan की बात करूंगा तो ताइपे। मलेशिया की सब बच्चों को पता होगी, ईरान इराक की सबको पता होगी, आगे डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। आपकी रक्षा मंत्री, ये पुराना क्वेश्चन है तो यहां पे भी हटा दो इनका नाम। डिफेंस मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया था डिफो ब्रिज को, चिपू रिवर पे किया था लोअर दिबांग वैली डिस्ट्रिक्ट में। ये कौन से स्टेट में आपको देखने को मिलेगा? Diphu bridge, Chipu river, lower Dibang valley. तो आंसर याद रखेंगे सारे बच्चे अरुणाचल प्रदेश। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि डिफो ब्रिज कहां पे है, आंसर करेंगे अरुणाचल प्रदेश। चिपू रिवर कहां पे है, दूसरा क्वेश्चन, आंसर करेंगे अरुणाचल प्रदेश। लोअर दिबांग वैली कहां पे है, आंसर करेंगे अरुणाचल प्रदेश। याद रखेंगे तीनों ही क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, national museum of Indian cinema प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया, ये कहां पे इनॉग्रेट किया गया? प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा national museum of Indian cinema कहां पे इनॉग्रेट किया गया? तो याद रखेंगे, याद रखें मुंबई में किया गया। कहां पे? मुंबई में किया गया आपका national museum of Indian cinema. याद कैसे रखेंगे? क्योंकि इंडियन सिनेमा के लिए जो भी जाता है कहां जाता है? मुंबई में जाता है। बात करेंगे यूनेस्को की, और ये क्वेश्चन फिर इंपॉर्टेंट हो जा हो गया आपके लिए। World capital of architecture for 2020 किसे बनाया गया? Who, UNESCO has announced which to be the world capital of architecture for 2020. 2020 के लिए वर्ल्ड कैपिटल ऑफ आर्किटेक्चर, यहां पे नाम याद रखें रियो डे जेनेरियो, ठीक है। और ये कहां पे देखने को मिलेगा आपको? ब्राजील में देखने को मिलेगा। कहां पे? ब्राजील में देखने को मिलेगा, याद रखें। और ब्राजील की कैपिटल की बात करूंगा तो कैपिटल क्या है आपकी? ब्राजीलिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे फास्टेस्ट इंडियन की बात की गई, सबसे तेज भारतीय, 100 विकेट लिए ओडीआई में, सबसे तेज fastest Indian to claim 100 wickets in one day international. तो नाम याद रखिए, इनका क्या नाम है? Mohammed Shami. Mohammed Shami is the right answer of this question. Mohammed Shami के द्वारा फास्टेस्ट इंडियन है जिन्होंने 100 विकेट्स लिए ओडीआई में। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which country will organise first international Bhojpuri festival? प्रथम अंतर्राष्ट्रीय भोजपुरी त्योहार कौन से देश के द्वारा मनाया गया? जरा आंसर करें एक बार, कौन से देश के द्वारा प्रथम अंतर्राष्ट्रीय भोजपुरी फेस्टिवल बनाया गया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, 2019 के बहुत ही टॉप क्वेश्चंस मैं आपके साथ लेके आया हुआ हूं। याद रखिए मॉरिशस, ठीक है, मॉरिशस को यहाँ पे, अ, ऑर्गेनाइज करेगी, यहाँ पे किया था first international Bhojpuri festival. Move करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में, ये कौन सी स्कीम है जिसको 1 जुलाई 2020 से देखा गया था कि पूरे देश में आपके ये अवेलेबल हुई? पूरे देश में 1 जुलाई 2020 से इस स्कीम को लाया गया। कौन सी स्कीम है, जरा आंसर करें। याद रखें one nation one ration card scheme. क्या स्कीम का नाम है? One nation one ration card scheme. काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए, याद रखेंगे। मूव करेंगे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और ये अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। इनोवेशन अवार्ड इन यूके किसको मिला? यूनाइटेड किंगडम का इनोवेशन अवार्ड यहाँ पे किसको मिलता है, इनका नाम क्या है, जरा आंसर करें। काफी अच्छा क्वेश्चन हो जाता है। इनोवेशन अवार्ड किसको मिलता है, सब लोग आंसर करें। याद रखें ये मिलता है आपके एक इंडियन इंजीनियर को। इंडियन इंजीनियर की बात करूँगा आपसे, भारतीय अभियंता की बात करूँगा, इनका नाम है नितेश कुमार जांगीर साहब, ठीक है। नितेश कुमार जांगीर साहब को मिला यहाँ पे अवार्ड, यूके के द्वारा इनोवेशन अवार्ड दिया गया नितेश कुमार जांगीर साहब को। बात समझ में आई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करूँगा। यहाँ पे बुक है आपके सामने a prime minister to remember, ठीक है, इंपॉर्टेंट बुक है इस साल के लिए, 2019 के लिए इंपॉर्टेंट बुक रही थी। A prime minister to remember book के ऑथर कौन है, अपने आप में अच्छा क्वेश्चन, आंसर करें। याद रखें ये हैं आपके मिस्टर सुशील कुमार। अब सुशील कुमार ने यही बुक क्यों लिखी, इसलिए लिखी क्योंकि यहाँ पे बात करेंगे ये आपके चीफ एडमिरल रहे हैं, ठीक है, ये नेवी के फॉर्मर चीफ एडमिरल रहे हैं। कौन? आपके सुशील कुमार। और इनके द्वारा क्या बुक लिखी गई, a prime minister to remember, अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, नालको। नालको का मतलब नेशनल एल्युमिनियम कंपनी, इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ देखने को मिलेगा? नेशनल एल्युमिनियम कंपनी का हेडक्वार्टर कहाँ देखने को मिलेगा? और इस वीडियो को आप लोग शेयर करें मैक्सिमम बच्चों, आप शेयर करें। देखिए मैं चाहता हूँ यहाँ पे मैक्सिमम बच्चे यहाँ पे पार्टिसिपेट क्या करें। हाँ जी, आंसर करें।
सब बच्चे आंसर करें प्रॉपर तरीके से। याद रखें नालको के हेडक्वार्टर की बात करूंगा तो ये आपको देखने को मिलेगा भुवनेश्वर उड़ीसा में, ठीक है, भुवनेश्वर उड़ीसा में देखने को मिलेगा, याद रखें। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के डेप्यूटी गवर्नर के रूप में एक साल का एक्सटेंशन इनको मिला था। आरबीआई डेप्यूटी गवर्नर के रूप में यहां पे एक साल का एक्सटेंशन इनको मिला। इनका नाम क्या है? याद रखिए एन एस विश्वनाथन साहब। कौन है एन एस विश्वनाथन साहब? एक और बात याद रखें, आरबीआई के गवर्नर का नाम याद रखें, क्या नाम है? शक्तिकांत दास साहब। कौन है आपके? शक्तिकांत दास साहब 25वें नंबर के गवर्नर हैं, याद रखेंगे शक्तिकांत दास साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हुसैन सागर लेक कहां पे लोकेटेड है? Where is the Hussain Sagar lake located? अगर मैं आपसे हुसैन सागर लेक की बात करूंगा तो कहां पे लोकेटेड है? याद रखें ये लोकेटेड आपकी तेलंगाना में, ठीक है, तेलंगाना में आपको देखने को मिलेगी आपकी Hussain Sagar lake. Next question, WHO का हेड कौन है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेड कौन है जरा बताइए। डब्ल्यू एच ओ के चीफ की बात करूंगा तो इनका नाम क्या है? तो याद रखें डब्ल्यू एच ओ के हेडक्वार्टर की बात करूंगा तो it is in Geneva, Geneva Switzerland में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और इसके जो हेड हैं इनका नाम है टेड्रोस साहब, ठीक है, टेड्रोस साहब की बात करूंगा, टेड्रोस एडहेनॉम की यहां पे बात की जाएगी। टीए याद रखो, टीए साहब आपके वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के कौन है, हेड हैं, इस बात को याद रखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारे देश में हम बात करेंगे कृषि और यहां पे फार्मर वेलफेयर की, तो कौन है इसके मंत्री? कृषि एवं जो आपके कृषि के और फार्मर वेलफेयर के, किसान के जो यहां पे वेलफेयर की बात की जाएगी तो उसके मिनिस्टर कौन है, इनका नाम क्या है, जरा आंसर करें। कौन है कृषि मंत्री आपके देश के? भारत के कृषि मंत्री की बात की जाएगी तो क्या नाम है इनका? बिल्कुल सही, नरेंद्र सिंह तोमर साहब। कौन है आपके? नरेंद्र सिंह तोमर साहब हैं। अगर मैं थावर चंद गहलोत साहब की बात करूंगा तो याद रखें ये राज्यसभा में आपके लीडर ऑफ द हाउस हैं। जो भी आपकी लीडर ऑफ द हाउस की बात की जाएगी कि लीडर ऑफ द हाउस कौन है, तो राज्यसभा में थावर चंद गहलोत साहब हैं, याद रखें, is very important for you guys. Move करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आपके सामने, who launched agriculture marketing and farmer friendly reform index 2019? यहां पे agriculture marketing and farmer friendly reforms index को लॉन्च किया गया, किसके द्वारा किया गया, जरा आंसर करें। याद रखें ये किया गया आपका नीति आयोग के द्वारा। नीति आयोग के द्वारा agriculture marketing and farmer friendly reforms को लाया गया, इस बात को ध्यान रखेंगे। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आपके सामने, which country has won the fourth FIFA women's world cup title by defeating the Netherland in Lyon France? यहां पे FIFA women world cup title को किस कंट्री के द्वारा जीता गया था? नीदरलैंड को हराया गया। यहां पे जरा आंसर करें सारे बच्चे, नीदरलैंड को हराया गया तो ये जीता था यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के द्वारा। बात समझ में आई? इसके विपरीत अगर मैं आपसे फीफा के हेडक्वार्टर की बात करूं तो आप क्या आंसर करेंगे, जरा जल्दी से बता दो, फीफा का हेडक्वार्टर कहां पे है?
नीदरलैंड की बात करूं, नीदरलैंड की कैपिटल आपको देखने को मिलेगी एम्स्टर्डम। एम्स्टर्डम की बात करूंगा तो याद रखें एम्स्टर्डम में हमारे वर्ल्ड का सबसे ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज देखने को मिलेगा। वर्ल्ड का सबसे ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज कहां देखने को मिलेगा आपको? एम्स्टर्डम में देखने को मिलेगा। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which city has become the 38 World UNESCO World Heritage Site? ठीक है, यहां पे कौन सी सिटी को 38 नंबर की world UNESCO world heritage site बनाया गया? क्या नाम है इसका, जरा आंसर करें। याद रखें यह है आपकी जयपुर। ठीक है, यह है जयपुर। तो जरा इसके साथ साथ एक क्वेश्चन का आंसर और कर दो, सबसे पहली भारतीय शहर कौन सा था? सबसे पहला भारतीय शहर जिसको prestigious UNESCO world heritage site list में लाया गया था, आंसर करें सबसे पहला शहर कौन सा था? तो याद रखें सबसे पहले शहर का नाम था आपका क्या? अहमदाबाद। क्या है आपका? अहमदाबाद पहली सिटी थी जिसको UNESCO world heritage site list में लाया गया। बात समझ में आई? मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which country has won the 2019 Copa America title? Copa America title 2019 का कौन सी कंट्री के द्वारा जीता गया? जरा आंसर करें। इससे पहले आप मेरे को यह बता दीजिए, पर्टिकुलर कोपा की अगर मैं आपसे बात करूं तो कोपा कौन से गेम से रिलेट करता है? कोपा की मैं बात करूंगा तो गेम कौन सा है, ये टाइटल कौन से गेम के लिए दिया जाता है, ये भी आप आंसर कर दें मेरे को। याद रखिए अगर कोपा अमेरिकन टाइटल की बात करूंगा तो ये आपको देखने को मिलेगा कहां पे, ब्राजील ने जीता इसको, ब्राजील के द्वारा जीता गया। और फुटबॉल, ठीक है, कोपा अमेरिकन टाइटल की बात करूंगा तो फुटबॉल गेम से रिलेट करता है। कई बच्चों को पता नहीं होता कि फुटबॉल से रिलेट करता है आपका कोपा अमेरिका टाइटल, और ब्राजील के द्वारा जीता गया, याद रखेंगे। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहां पे किसको हेड ऑफ क्रिकेट बनाया गया, कहां पे बनाया गया? नेशनल क्रिकेट एकेडमी में। ठीक है, राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी में यहां पे हेड ऑफ क्रिकेट किसको बनाया गया? हेड बनाया गया, किसको बनाया गया था हेड, किसको अपॉइंट किया गया? तो याद रखिए राहुल द्रविड़ को किया गया था। किसको? राहुल द्रविड़ को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करने से पहले जल्दी से बता दो, which of the following player is known as mister Commonwealth? Mister Commonwealth के नाम से किसको जाना जाता है? आंसर करें, मिस्टर कॉमनवेल्थ के नाम से किसको जाना जाता है? तो याद रखेंगे अभिजीत गुप्ता को। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसको जाना जाता है? अभिजीत गुप्ता को जाना जाता है। और यहां पे पूछा जाए आपसे कॉमनवेल्थ चेस 2019 मेंस टाइटल किसने जीता था? कॉमनवेल्थ चेस 2019 मेंस टाइटल किसने जीता था? तो इनका नाम भी क्या हो जाता है? अभिजीत गुप्ता। क्या हो जाता है? अभिजीत गुप्ता। इसी के साथ मैं अपनी क्लास को यहां पे विराम देता हूं। काफी क्वेश्चंस आपको करवा दिए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के लिए, अपडेट रहिए और याद रखें वीडियो को लाइक कर दें, मैक्सिमम शेयर करने की कोशिश करें। और आप उम्मीद करता हूं कि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे, आपको चीजें समझ आई होंगी। बात समझ में आई? तो सुबह जो बच्चे आना चाहते हैं unacademy के प्लेटफॉर्म पे, फ्री क्लासेस आपके लिए चल रही हैं, दो क्लास, उनमें आइए, आपको बहुत फायदा मिलेगा। Thank you so much guys and may God bless you all. और भगवान से उम्मीद करता हूं कि आपका सिलेक्शन निकले, याद रखें। Thank you so much.